हेलो मैं लवली पुडीज, वेलकम बैक टू होडोफाइल शेफ यूट्यूब चैनल तो आज मेरी मौसी सास बना रही है वेज फ्राइड राइस उनके अलग अंदाज में बीना अजिनो मोटो के ये हल्दी घर पे बनाया हुआ फ्राइड राइस आप भी बना सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमने एक बड़े कड़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाल दिया है तेल को थोड़ा गरम होने देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे पंदरा से बीस लसुन की कलिया जिसे बारिक कट कर लिया है दस से बारा सकेंड इसे पकने दे फिर हम इसमें डालेंगे चार से पांच हरी मिर्च बारी कट की हुई और इसमें हम डाल देंगे सारी सबजिया जैसे की प्याज, पत्ता गोबी, शिमला मिर्ची और गाजर तो यहां मैंने एक शिमला मिर्च ली थी बड़ी वाली और एक बड़ा गाजर लिया था जिसे बारीग तुकडों में कट किया है और आधी पत्ता गोबी थी, जो मीडियम साइज की थी, उसे भी कट कर लिया है लंबे-लंबे तुकडों में और एक प्याज है, उसे भी हमने लंबा लंबा लेंद्वाइस काट लिया है आप चाहें तो स्प्रिंग ओनियन्स भी डाल सकते हैं बट ये सीजन में स्प्रिंग ओनियन्स मुश्किल लगता है थोड़ा मिलना इसलिए वो नहीं डाला था अब हम इसमें डाल देंगे स्वादनुसर नमक अच्छी तरह से सब कर बेंडर हो जाएं सबजिया दो मिनिट बाद हम तुरंत इसे निकालेंगे और इसे एक बडर अच्छे से चला देंगे अब हम इसमें कुछ सॉसेज डालेंगे तो दो बड़े चम्मच हमने इसमें शेजवान चटनी डाल दिया है और दो चम्मच हम डालेंगे रेड चिली सॉस दो बड़े चम्मच और दो बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे सोया सॉस एक बार अच्छी तरह के से मिक्स कर लेंगे सबजियों के साथ और अब हम इसमें डालेंगे चावल तो चावल को हमने पहले से ही पका लिया था नमक और तेल डाल कर और जैसे ही थोड़ा ये पक जाये तब इसका पूरा पानी निकाल देंगे चावल का और फिर चावल कुछ इस तरह खिले-खिले बनते है Panther oses तो डालना भूली गई तो इसे हम थोड़ा साइड में कर देते हैं और सोया बीन इसमें पानी-डाल कर सोया बीन भी इसमें डाल देंगे इसका काफी अच्छा टेस्ट आता है और यह मौशी के Council Imagine वेच फ्राइड राइस बन रहा है तो सोया बीन डालने के साथ बहुत ही अच्छा लगता है टेस्टी लगता है तो आप अपने हिसाब से चावल इसमें डाले सब्जियों के हिसाब से और इसे अच्छे से हलके हातों से मिक्स कर ले और जैसे की नमक हमने चावल पकाते वक्त बीडाला था और सोया बीन में भी डाला था और सबजिया पकाते वक्त भी डाला था तो नमक डालने की जरूत नहीं है जो तोड़ा जादा नमक खाते हैं आपने टीस्ट के encouraging इसके उपर वापस आप नमक डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर ले दो से तीन मिनिट तक इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले जब तक इसमें इवन कलर ना आ जाए और वैसे देखा जाए तो ये वेज़ फ्राइड राइस बनाने का तरीका भी सेम ही है बस इसमें कुछ चीजे जो अपन सब डालते हैं वो नहीं पड़ी है जैसे की काली मिरी का पाउडर नहीं डाला है विनेगर नहीं डाला है फिर इसके उपर और एक नहीं चीज आड़ हुए तो सब का बनाने का तरीका अलग होता है और टेस्ट भी उसकी हिसाब से आता है तो बहुत अच्छा लगता है ये टेस्ट भी मैंने खा के देखा है आप भी इस तरह जरूर ये वेज़ फ्राइड रैस बना के देखे अच्छा लगेगा आप सभी को आज की रेसिपी और वीडियो पसंद आए हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं नेक्स रेसिपी में थैंक यू फो वाचिंग टेक केर बाबाई